ashok gahlot ने तीसरी बार बतौर मुख्यमंत्री प्रदेश की कमान संभाल ली है। मुखिया को हर वर्ग के लोग बधाई भी दे रहे हैं, तो वहीं न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच नए रिश्तों की शुरुआत हुई है। हाईकोर्ट न्यायाधीशों ने भी गहलोत के व्यक्तित्व और कामकाज की तारीफ की है। गहलोत के बारे में क्या कहती है न्यायपालिका, देखिए रिपोर्ट।
मुख्यमंत्री ashok gahlot को वैसे तो राजस्थान भर से दुआएं और शुभकामनाएं मिल रही है, लेकिन संभवतः देश के इतिहास में पहला अवसर है जब न्यायपालिका ने मेरिट पर किसी मुख्यमंत्री के व्यक्तित्व और कामकाज की ऐसी तारीफ की। इसका एक कारण ये भी है कि जोधपुर की माटी में इस तरह रचे और बसे हुए हैं गहलोत की जोधपुर हाईकोर्ट से जुड़े जज भी एक नागरिक के नाते गहलोत के प्रति अपनी भावनाओं को व्यक्त करने से रोक नहीं पाए। ये राजस्थान की न्यायपालिका के लिए शुभ संकेत है। विधि विशेषज्ञों का ये मानना है कि इससे राजस्थान में न्यायपालिका और कार्यपालिका के सकारात्मक संबंधों की अच्छी शुरुआत होगी। राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधिपति रहे जस्टिस गोपाल कृष्ण व्यास ने अपनी कविता के जरिए शुभकामनाएं दी हैं, जिसमें उन्हें जन जन की आंखों का तारा बताया है।
जादूगर में उनको सब लोग मानते हैं। मैंने भी सुना टीवी पे कि उन्होंने, उनके पिताजी भी जादूगर थे और उन्होंने कोई गोपाल जादूगर थे जो मेरे नाम राशि थे, उनसे भी उन्होंने जादू सीखा था उनके। तो मैंने कल एक कविता लिखी जो आपको सुनाता हूँ। मारवाड़ के जादूगर का ऐसा जादू छाया है, मारवाड़ के जादूगर का ऐसा जादू छाया है, जन जन की आंखों का तारा फिर सेवा करने आया है, फिर सेवा करने आया है। कोई रहे ना भूखा प्यासा, कोई रहे ना भूखा प्यासा, ये जादूगर ने ठाना है। कोई रहे ना भूखा प्यासा, ये जादूगर ने ठाना है। बिजली, खेती, सड़कें, शिक्षा गांव गांव पहुंचाना है। बापू के सपनों को जिसने, बापू के सपनों को जिसने अपना लक्ष्य बनाया है, दीन दुखी की सेवा करने फिर वही सितारा आया है, फिर वही सितारा आया है।
आमतौर पर यह देखा गया है कि हाईकोर्ट और अधीनस्थ न्यायालयों की इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट जैसे office, building, staff, furniture, computer इत्यादि की मांग को लेकर न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच एक प्रकार का तनाव और टकराव सा रहता है, क्योंकि राज्य सरकार के वित्तीय साधन भी सीमित है। लेकिन अब गहलोत के मुख्यमंत्री बनने के बाद न्यायपालिका को ये आशा है कि हाईकोर्ट और सरकार के बीच अब रिश्ते और ज्यादा मधुर होंगे और न्यायपालिका से जुड़े सरकार में पेंडिंग चल रहे कई मसले अब निपट जाएंगे। वैसे भी न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच एक निरंतर संवाद बने रहना चाहिए। इसलिए ये भी कहा जाता है कि हम भले ही किसी विषय पर सहमत या असहमत हो सकते हैं, लेकिन संवाद जारी रहना चाहिए।
यहां तक कि अभी हाल ही में सुप्रीम कोर्ट से रिटायर हुए जस्टिस कुरियन जोसेफ ने कहा है कि सीजे गोगोई ने हमें कहा है कि वो नेशन हेड से लगातार संवाद रखेंगे। इलाहाबाद उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बने जस्टिस गोविंद माथुर ने भी ashok gahlot के तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने पर उम्मीद जताई है कि गहलोत आमजन की उम्मीदों पर खरा उतरते हुए प्रदेश का चहुमुखी विकास करेंगे।
बहुत शुभकामनाएं उनको। कोई भी राज हो, कोई भी शासन हो, उसका मुखिया जब भी नया आता है तो सारी जनता को बहुत अपेक्षाएं रहती है। लोकतंत्र में एक नया मुख्यमंत्री आ रहा है, वो भी जोधपुर से हैं, तो जोधपुर का बाशिंदा होने के नाते मुझे भी उनसे बहुत अपेक्षाएं हैं और मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं उनको।
राजस्थान उच्च न्यायालय के न्यायाधिपति रहे जस्टिस NN Mathur ने भी ashok gahlot के सीएम बनने पर खुशी जाहिर की है। साथ ही उम्मीद जताई है कि न्यायपालिका से जुड़े सरकार में पेंडिंग चल रहे कई मसले अब निपट जाएंगे। वैसे भी न्यायपालिका और कार्यपालिका के बीच एक निरंतर डायलॉग हमेशा बने रहना चाहिए।
सारी सड़कें जो थीं, जोधपुर शहर से जैसलमेर जाते थे, बीकानेर से आने वाली गाड़ियां पाली जाती थी, तो इनको कैसे किया जाए, इस समस्या के लिए एक सर्कुलर रोड बनाना चारों तरफ शहर के लिए बहुत ज़रूरी था। तो ये न्यायालय के आदेश तो हो गए, लेकिन ये कभी संभव नहीं होते न्यायालय की पालना अगर गहलोत साहब जैसा व्यक्ति जो एक कुशल प्रशासक थे, उन्होंने जिस सरलता से और जिस इफेक्टिव रूप से उन्होंने जोधपुर के तरफ बहुत ही शीघ्र समय में न्यायालय के आदेश के पालना कराते हुए उन्होंने जो सर्कुलर रोड बनवाई वो अद्वितीय थी।
बहरहाल नई सरकार ने कमान संभाल ली है और इसके साथ ही गहलोत सरकार ने वादे अनुसार किसानों की कर्ज माफी की घोषणा कर दी है। गहलोत सरकार जिस तरह से एक्शन में है, उससे न्यायपालिका को भी बड़ी उम्मीदें हैं। ऐसे में आशा की जानी चाहिए कि इसी पैटर्न पर राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस और मुख्यमंत्री के बीच आने वाले दिनों में विभिन्न विषयों पर एक सीधा और रेगुलर संवाद बनेगा। निर्मल तिवारी के साथ Rajiv Gaur, first India news.